हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। मैं आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। ठीक है, तो जैसा कि आपको पता है कि अभी हम वोकैब की सीरीज कर रहे हैं जिसमें हम Blackbook के मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे ओ डब्ल्यू एस का पार्ट टू। ठीक है, पार्ट वन में ऑलरेडी हम लोगों ने ट्वेंटी ओ डब्ल्यू एस कर रखा है। आपने नहीं देखा है तो इस क्लास को एंड होने के बाद उस वीडियो को जरूर से जरूर देखें। ठीक है, चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं हमारा नेक्स्ट ओ डब्ल्यू एस कौन सा है। ठीक है, तो हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वो है क्या, एडिक्ट। एडिक्ट मतलब क्या होता है, लत या नशेबाजी। ठीक है, a person who is physically dependent on a substance और हार्मफुल ड्रग। ठीक है, ऐसा व्यक्ति जो फिजिकली डिपेंड होता है किस पे, या तो हार्मफुल ड्रग्स, ठीक है, खतरनाक जो ड्रग्स होते हैं उस पे, या कोई ऐसा सब्सटेंस जैसे कि बहुत सारे होते हैं, कोई गांजा फूकता है, कोई अल्कोहलिक ड्रिंक लेता है। ठीक है, तो इन सब पे जो डिपेंड होता है उनको बोलते हैं एडिक्ट। किसी भी चीज की एडिक्शन हो सकती है, जैसे किसी को टीवी देखने का एडिक्शन हो जाता है, किसी को बिंज वॉच करने की। ठीक है, तो एडिक्ट मतलब क्या होता है, लत या नशेबाजी। ठीक है, बात कर लेते हैं इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की। ठीक है, तो एडिक्ट जो वर्ड है अब इसको नाउन की तरह भी यूज कर सकते हैं और किसकी तरह, तो verb की तरह भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो डिपेंड करता है सेंटेंस पे। ठीक है, कि सेंटेंस क्या कह रहा है उस हिसाब से इसका यूज नाउन की तरह भी होता है और verb की तरह भी होता है। ठीक है, इसका प्रोनाउंसिएशन क्या है, एडिक्ट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है अधीर। ठीक है, अधीर मतलब क्या होता है, पालन करना, किसी भी चीज का पालन करना। Believe in and follow the practices of. ठीक है, आप पालन कब करोगे, जब आपको उस चीज में क्या होगा, विश्वास होगा। ठीक है, आप उस प्रैक्टिस को क्या करोगे, फॉलो करोगे। तो believe in and follow the practices of, ठीक है, मतलब क्या होता है, अधीर, पालन करना। बात कर ली इसके सिनोनिम्स की, तो क्या क्या हो जाएगा, कंप्लाई, फॉलो। ठीक, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। तो फटाक से बता दो कि इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है अधीर का। तो ये क्या है, एक verb है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो है वो है एडोलेसेंस, मतलब क्या होता है, किशोर अवस्था। ठीक है, एडोलेसेंस मतलब क्या होता है, किशोर अवस्था। ये कौन सी अवस्था होती है, तो ऐसा पीरियड, ठीक है, जब आपकी प्यूबर्टी स्टार्ट होती है और जब आप एडल्टहुड में जाते हो, उनके बीच का जो पीरियड होता है उसी को बोलते हैं किशोरावस्था।
The period between the beginning of puberty and adulthood, ठीक है, प्यूबर्टी और एडल्टहुड के बीच का जो समय होता है उसी को बोलते हैं एडोलेसेंस, ठीक है, मतलब किशोरावस्था। जैसा देख पा रहे होंगे आप पिक्चर से कि ये लोग क्या है, प्यूबर्टी एज से आगे निकल चुके हैं, ठीक है, आप बोल सकते हो कि टीनेज है, ठीक है, अभी वयस्क भी नहीं हुए, एडल्ट भी नहीं हुए हैं, लेकिन ये प्यूबर्टी से ऊपर है, टीनेज में है, किशोरावस्था में है, ठीक है। टीनेज, जुवेनाइल, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। बात कर ले इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की, तो फटाक से बता देना कि एडोलेसेंस क्या है, तो ये क्या है, नाउन। ओके, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है अडोनिस। अडोनिस मतलब क्या होता है, खूबसूरत नौजवान। देख पा रहे होंगे पिक्चर से कि कितना हैंडसम है, डैशिंग है, ठीक है, एंड एक्सट्रीमली यंग मैन, ठीक है, जो बहुत ही आकर्षित पुरुष होगा, ठीक है, यंग पुरुष, उसी को बोलते हैं अडोनिस, ठीक है, क्या बोलते हैं, अडोनिस, ठीक है, इसका प्रोनाउंसिएशन होता है अडोनिस, ठीक है, याद रखना, इसको क्या बोलते हैं, अडोनिस। बात कर ले इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की, तो फटाक से बता देना कि क्या है। तो इसको हम लोग नाउन की तरह भी यूज करते हैं और एडजेक्टिव की तरह भी यूज करते हैं, ठीक है। तो ये सेंटेंस पे बिल्कुल डिपेंड करता है कि ये वहां पे किस तरह से यूज हो रहा है। सेंटेंस में हो सकता है कहीं पे ये नाउन की तरह यूज होगा, किसी जगह पे एडजेक्टिव की तरह यूज होगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ कैसा नौजवान, तो खूबसूरत नौजवान, ठीक है, तो एडजेक्टिव की तरह हो रहा है, कहीं पे नाउन की तरह भी यूज होगा, तो ये दोनों होता है, इसलिए मैंने दोनों बता दिए। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो है वो क्या है, एडवोकेट। एडवोकेट मतलब क्या होता है, वकील, ठीक है। एडवोकेट मतलब क्या होता है, वकील। A person who supports और speaks in favour of something, ठीक है, उसी को बोलते हैं वकील। ये तो बहुत इजी है, कॉमन है, आप सभी को पता होगा, ठीक है। आपका क्या होता है, वकील जो होता है वो क्या होता है, सपोर्टर होता है। ओके, तो इसका यूज हम लोग दोनों तरह कर सकते हैं, नाउन की तरह भी यूज कर सकते हैं और किसकी तरह, verb की तरह, ठीक है। जैसे वकील है तो नाउन है, वकालत करेगा उसके लिए एडवोकेट करते हैं तो वो verb की तरह यूज होता है। ये चीज आप याद रखना। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो हमारा ओ डब्ल्यू एस है वो कौन सा है, तो वो है एरियल, ठीक है। एरियल मतलब क्या होता है, जो हवाई हो, ठीक है, हवा से related, living in air, existing in air या ग्रोइंग इन एयर, उसी को बोलते हैं एरियल, ठीक है। जैसे देख पा रहे होंगे ये क्या है, एरियल व्यू है, क्या है, हवाई दृश्य, ठीक है, इसको आप बोल सकते हो एरियल व्यू।
ठीक है, बात कर ले पार्ट्स ऑफ स्पीच की, एरियल की, तो एरियल को भी हम लोग नाउन की तरह भी यूज कर सकते हैं और एडजेक्टिव की तरह भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे तो आप एग्जांपल देख रहे हैं एडजेक्टिव की तरह कि हवाई, कैसा हवाई है। ठीक है, लेकिन नाउन की तरह कब यूज करते हैं, जब एरियल का एक मतलब क्या होता है, एंटीना भी होता है, इसका एक मीनिंग भी है। आपने पढ़ा होगा एरियल है इस चीज का, तो क्या होता है, एंटीना भी इसका मीनिंग होता है, तब ये नाउन की तरह यूज होता है। ठीक है, तो growing, existing, living in air, air से याद रखना एरियल, एरियल है मतलब एयर से रिलेटेड। ओके, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो वर्ड है वो क्या है, एस्थेटिक। क्या है, एस्थेटिक मतलब सौंदर्य बोधी। ठीक है, रिलेटेड टू ब्यूटी, ब्यूटिफिकेशन। ठीक है, कंसर्न विथ ब्यूटी और द अप्रिसिएशन ऑफ ब्यूटी। कितना सुंदर है ये सौंदर्य बोधी। एस्थेटिक मतलब क्या होता है, सौंदर्य बोधी। ठीक है, इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होता है, एस्थेटिक। ठीक है, एस्थेटिक, ठीक है, याद रखना प्रोनाउंसिएशन भी क्या होता है। तो जो चीज खूबसूरती से, सौंदर्य से रिलेटेड होगा, सौंदर्य के प्रति कंसर्न होगा, उसी को बोलते हैं एस्थेटिक। ठीक है, ऐसी स्थिति जो आपको बहुत अच्छी लगे। ठीक है, तो सौंदर्य से रिलेटेड है क्योंकि वो ब्यूटीफुल होना चाहिए, तभी तो आपको ऐसी स्थिति अच्छी लगती है जो क्या हो, बहुत ही ब्यूटीफुल हो। ठीक, ऐसे आप रिलेट करके याद कर सकते हैं इसको। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो वर्ड है वो क्या है, एजेंडा। ठीक है, एजेंडा मतलब कार्यसूची। ठीक है, a list of items to be discuss at a meeting. तो वो जो कार्यसूची होता है, जब आप किसी मीटिंग में जाते हो तो उससे पहले एक कार्यसूची बताते हो, ठीक है, जो कि आपको मीटिंग में डिस्कस करना है, उसमें आप इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हाईलाइट करते हो, उसी को बोलते हैं एजेंडा, कि आपकी कार्यसूची क्या होगी, आपका एजेंडा क्या होगा। ठीक है, उसी पे आप पूरा फोकस्ड होते हो, तो उसी को बोलते हैं a list of items to be discuss in a meeting. ठीक है, आप एक लिस्ट बनाते हो कि इस इस आइटम को या इस इस पॉइंट्स को मुझे मीटिंग में हाईलाइट करना है। ठीक है, तो इसी को बोलते हैं एजेंडा। बात कर ले इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की, तो एजेंडा क्या है, एक नाउन है। ठीक है, ये क्या है, तो नाउन है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो वर्ड है वो क्या है, एग्रेसिव। एग्रेसिव मतलब क्या होता है, आक्रामक। ठीक है, कोई भी चीज एग्रेसिव होगा तो आक्रामक होगा, ऑलवेज रेडी टू अटैक और क्वारल। क्या होगा, हमेशा तैयार होगा लड़ने के लिए या झगड़ने के लिए या आप पे हमला करने के लिए, उसी को बोलते हैं एग्रेसिव। ठीक है।
आप इसको ऐसे ही याद कर सकते हो, जब आप गुर्राते हो, अगर अगर बात नहीं बने, ठीक, अगर अगर बात नहीं बनती है तो क्या होंगे, आक्रामक हो जाएंगे, अटैक कर देंगे, ठीक है। तो आप इसके सिनोनिम्स देख लो क्या क्या हो जाएगा, हॉस्टाइल, बेलिजेंट, ठीक है। देख पा रहे होंगे कैसे ये पिक्चर है कि कैसा है, एग्रेसिव है, ठीक है। अग्रेसिव से ऐसे याद रखो, अगर बात नहीं बनेगी, ठीक है, हमको किसी तरह बात बनवानी है, अगर बात नहीं बने तो आक्रामक कर देंगे, अटैक कर देंगे। तो बात कर लेते हैं इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की। तो फटाक से बताओ कि एग्रेसिव का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, ठीक है, कैसा है, आक्रामक है, ठीक है, कैसा का ये दे रहा है सेंस, तो ये क्या है, एडजेक्टिव है, ठीक है, क्या है, एडजेक्टिव। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई हो। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एग्नी। एग्नी मतलब क्या होता है, कष्ट, पीड़ा, एक्सट्रीम मेंटल और फिजिकल सफरिंग, उसी को बोलते हैं एग्नी, ठीक है। बात कर ले इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की, तो एग्नी क्या है, तो एग्नी जो है वो क्या है, नाउन। क्या है, एक नाउन है, ठीक है। देख पा रहे हो इसका ब्रेकअप हो गया तो इसको कितनी पीड़ा हो रही है, कष्ट हो रहा है, एक्सट्रीम मेंटल और फिजिकल सफरिंग हो रहा है। बात कर ले सिनोनिम्स के तो क्या क्या हो जाएगा, पेन और सफरिंग। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो वर्ड है वो क्या है, एल्गोफोबिया। एल्गोफोबिया मतलब क्या होता है, शरीर में कष्ट होने का डर। फोबिया मतलब होता है फियर, ठीक है, फोबिया मतलब फियर, और एल्गो रिलेटेड है किससे, तो पेन से, ठीक है। तो फियर ऑफ पेन को ही क्या बोलते हैं, एल्गोफोबिया, ठीक है। तो ये क्या है, बात कर ले एल्गोफोबिया के पार्ट्स ऑफ स्पीच की, तो ये क्या है, नाउन, ठीक है। एल्गोफोबिया को आप ऐसे याद कर सकते हो, अलग होना, ठीक है। अगर आपके बॉडी का कोई पार्ट अलग होगा तो आपको क्या होगा, दर्द होगा, ठीक है। तो आप उस चीज से डरोगे कि कहीं मैं गिर गया, मेरे बॉडी के पार्ट्स अलग हो गए, पैर अलग छिटक गया, हाथ अलग छिटक गया, तो मुझे क्या होगा, पेन होगा। तो आप उस चीज से डरते हो, इसलिए ज्यादा हाइट पे बड़ी सावधानी से चढ़ते हो, ठीक है। तो अलग होने का आपको डर है, किस चीज का, तो बॉडी पार्ट्स का। देख पा रहे होंगे कि किन्हीं को जोड़ों में दर्द होता है तो बहुत ही ज्यादा पेन होता है, एक्सट्रीम पेन होता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एलियन। ये सब आपको पता होगा, एलियन बहुत इजी वर्ड है। एलियन कौन होता है, अजनबी, ठीक है। A person belonging to a foreign country different from what you are used to. ऐसा पर्सन जो क्या हो, आपके लिए विदेशी हो, अजनबी हो, ठीक है। आपके कंट्री में अलग जो फॉरेन आते हैं वो भी आपके लिए क्या है, एलियन है। या फिर किसी और यूनिवर्स से कोई आए तो वो भी आपके लिए क्या है, एलियन है, अजनबी है, ठीक है। सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, फॉरेन और नॉन नेटिव, वहां का वो नेटिव पर्सन है। जैसे कि आप अभी इंडिया में हो या फिर जिस भी कंट्री में, अगर आप किसी और कंट्री में जाते हो तो वहां के लिए आप क्या है, एलियन है, क्योंकि आप वहां के नेटिव नहीं।
ठीक है, बताना जल्दी कि एलियन का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होगा। ठीक है, ये आप कमेंट में बताना। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एल्मोनी। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? एल्मोनी। इसको एल्मोनी पढ़ते हैं। ये क्या होता है? परित्यक्ता पत्नी के लिए निर्वाह निधि। ठीक है, परित्यक्ता मतलब क्या करना? परित्याग करना। जब आप अपने पत्नी से सेपरेट होते हैं, डाइवोर्स लेते हैं लीगली, ठीक है, तो आपको कुछ अलाउंस देने पड़ते हैं अपनी पत्नी को, उसी को बोलते हैं एल्मोनी। ठीक है, an allowance made to a wife by her husband when they are legally separated. ठीक है, आपने न्यूज में बहुत ज्यादा देखा होगा, अभी रिसेंट केस देखा होगा कि आपने कि अभी किसी ने क्या लिया है, डाइवोर्स लिया है, तो उन्हें अपने प्रॉपर्टी का कुछ परसेंटेज देना पड़ता है। ठीक है, तो वही होता है एलिमनी। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई हो। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो है वो क्या है? एल्गोरी। ठीक है, इसको बोलते हैं एल्गोरी। एल्गोरी मतलब क्या होता है? नीति कथा। ठीक है, ऐसा स्टोरी या प्ले होगा या कोई पिक्चर होगा कि जो हर कैरेक्टर को डिपिक्ट करता होगा, या कैरेक्टर को डिपिक्ट करे या इवेंट को रिप्रेजेंट करे या कोई आइडिया या क्वालिटी जैसे कि सच्चाई का प्रदर्शन करे या इविल का या डेथ का, ठीक है, उसी को बोलते हैं नीति कथा। A story, play, picture, etc in which each character or event is a symbol representing an idea or a quality such as truth, evil, death, etc. उसी को बोलते हैं नीति कथा। बात कर ली इसके सिनोनिम्स की तो क्या होगा? पैरेबल। ठीक है, एल्गरी की पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात कर ले तो क्या हो जाएगा, ये क्या है? नाउन है। जैसे आप इस पिक्चर से देख रहे हो कि कैसे ये डिपिक्ट कर रहा है स्टोरी, ये घोड़े को दिखा रहा है, ठीक है, यहाँ पे उल्फ दिखा रहा है, तो ये क्या कर रहा है कि एक कैरेक्टर दिखा रहा है, ठीक है, या पिक्चर दिखा के आप किसी भी आइडिया को, क्वालिटी को, जैसे कि सच्चाई का प्रतीक या बुराई का, इविल का या मौत का प्रतीक दिखाते हो, उसी को बोलते हैं एल्गरी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है, नेक्स्ट जो है वो है एलिट्रेशन। एलिट्रेशन मतलब क्या होता है? अनुप्रास अलंकार। आपने अगर हिंदी पढ़ा होगा, हिंदी व्याकरण में, तो आपने ये जरूर पढ़ा होगा अनुप्रास अलंकार। इसमें क्या होता है कि रिपीटेशन होता है इनिशियल कॉन्सोनेंट का, ठीक है, कॉन्सोनेंट साउंड का सक्सेसिव वर्ड में। आप इसको बोल सकते हो commencement of adjacent words with the same letter, repetition of an initial sound in two or more words of a line. ठीक है, जैसे कि आपने बहुत सारा देखा होगा टंग ट्विस्टर टाइप का, ठीक है, वो क्या होता है? एलिट्रेशन टाइप के ही होते हैं। जैसे sea shells sea shells by the sea shore, ठीक है, sea shells, sea shells by the sea shore, ठीक है। इसमें आप देख रहे होंगे क्या आ रहा है, इस वाला साउंड सब में आ रहा है, ठीक है। तो ये क्या है, अनुप्रास अलंकार है। जैसे fair is fall and fall is fair, ठीक है, sheep should sleep in shade, ठीक है। तो ये सब क्या है, एलिट्रेशन है। फटाक से बता दो कि इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होगा। तो एलिट्रेशन का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होगा, ये क्या है, ये नाउन है, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो है वो क्या है, अल्मा मैटर। अल्मा मैटर मतलब क्या होता है, जहां शिक्षा पाई गई वह संस्था, ठीक है, ऐसी संस्था जहां से आपने शिक्षा पाई है उसी को बोलते हैं अल्मा मैटर, ठीक है। द स्कूल और college in which one has been educated, ये जहां से आप पढ़े होगे, जैसे अगर आप अभी कॉलेज में होगे, स्कूल पास आउट हो गए, तो स्कूल आपके लिए क्या है, अल्मा मैटर, ठीक है। जब आप कॉलेज से पास हो जाओगे वो भी आपके लिए क्या हो जाएगा, अल्मा मैटर हो जाएगा। तो स्कूल या कॉलेज जहां से भी आप पढ़ाई कर चुके होते हैं उसी को बोलते हैं अल्मा मैटर, ठीक है। बात कर ली इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की, तो ये क्या हो जाएगा, तो ये भी क्या है, नाउन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो है वो क्या है, अल्पाइनिज्म। अल्पाइनिज्म मतलब क्या होता है, पर्वतारोहण, ठीक है। पर्वत पे जब आप आरोहण करते हो मतलब चढ़ाई करते हो, ठीक है, उसी को बोलते हैं आरोहण। पर्वत पे आरोहण तो वो मिलके बन गया पर्वतारोहण, ठीक है, माउंटेन क्लाइंबिंग। अल्पिनिज्म मतलब क्या होता है, माउंटेन क्लाइंबिंग। देख पा रहे होंगे पिक्चर से ये लोग क्या कर रहे हैं, पहाड़ पे चढ़ रहे हैं, क्लाइंबिंग कर रहे हैं, ठीक है। बात कर ले इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की, तो ये भी आपके लिए होमवर्क है कि आप कमेंट में बताना कि अल्पिनिज्म का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, ठीक है। नाउन है, प्रोनाउन है, verb है, क्या है, आप फटाक से बताना। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ऑल्टर, ठीक है, इसको बोलते हैं ऑल्टर। क्या बोलते हैं, ये क्या होता है, एक तरह का टेबल होगा या फ्लैट सरफेस होता है जहां पे हम लोग चढ़ावा चढ़ाते हैं, offerings are made to a deity, ठीक है। जो हम डाइटी होती है, जो भी हमारे ईश्वर होंगे, उनको जब हम कोई चढ़ावा चढ़ाते हैं, ठीक है, तो वो जिस भी टेबल पे या सरफेस पे चढ़ाते हैं वो एक ऊंची जगह होती है, उसी को बोलते हैं ऑल्टर। बात कर ले इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की, ऑल्टर की, तो ये क्या है, ये एक नाउन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो है वो है एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड मतलब क्या होता है, ऊंचाई, the height above sea level, उसी को बोलते हैं एल्टीट्यूड, ठीक है, एलिवेशन, एल्टीट्यूड, ठीक है। अब देख पा रहे होंगे डिफरेंस की एलिवेशन किसे बोलते हैं, हाइट किसे बोलते हैं, एल्टीट्यूड किसे बोलते हैं, ठीक है। तो जो डायरेक्ट हमारी हाइट होती है सी लेवल से, ठीक है, सी लेवल के अबव, उसी को बोलते हैं एल्टीट्यूड, ठीक है। आई होप आपको चीजें समझ आई गई होगी। तो आप लोग फटाक से बता दो कि एल्टीट्यूड का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, तो क्या है ये, नाउन। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
कि नेक्स्ट वर्ड हमारा कौन सा है, ठीक है। तो नेक्स्ट जो वर्ड है वो क्या है, अल्ट्रुइस्ट, ठीक है। अल्ट्रुइस्ट कौन होता है, परोपकारी, ठीक है, जो परोपकार करता है उसी को बोलते हैं altruist. Someone who makes charitable donations intended to increase human wellbeing, ऐसा व्यक्ति जो कि चैरिटेबल डोनेशन करता है, क्यों? क्योंकि ह्यूमन का जो भी वेलबींग है उसको इंक्रीज करे, ठीक है, मानव भलाई के लिए जो भी चैरिटेबल डोनेशन करता है जो व्यक्ति, उसी को बोलते हैं अल्ट्रुइस्ट। वो क्या होता है, परोपकारी होता है, ठीक है। इसके सिनोनिम्स क्या हो सकते हैं, फिलैंथ्रोपिस्ट हो सकता है, गिवर हो सकता है, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है। जैसे देख पाएंगे इसलिए लेडी को कि क्या करे, खुद तो बारिश में भीग रही नहीं, इस पर्सन को क्या करे, कह रही कि तुम अम्ब्रेला में आ जाओ, ठीक है, बचा रही, उसके प्रति क्या करे, परोपकार कर रही है, ठीक है। ये बंदा भी है, धूप में खड़ा थे दोनों, तो इसको भी अपने अम्ब्रेला के नीचे ले लिया, ठीक है। तो ये क्या है, वेलबिंग्स वाली काम है, ठीक है। बात कर ले इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की, तो अल्ट्रुइस्ट का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, फटाक से बता दो आप लोग। तो ये क्या है, एक नाउन, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको एक होमवर्क क्वेश्चन बताना है, ठीक है। होमवर्क क्वेश्चन क्या है, a former student of a school, college और यूनिवर्सिटी, इसको क्या बोलते हैं, इसके लिए आपको क्या बताना है, O W S one word, ठीक है। आपको इसका क्या बताना है, वन वर्ड। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपना आंसर जरूर दें, जो भी मैंने आपसे होमवर्क पूछा, और कोई भी सजेशन हो तो आप वो जरूर से जरूर लिखें, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, कुछ नया लाने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।